ये बच्चों चलते हैं mental maths class 9 के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मैं हूं हरी सर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल CHALO KADAM BADHAYE। तो बच्चों मेंटल मैथ की इस सीरीज में हम कर रहे हैं chapter 1। जी हाँ, Number system बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको देखें, सीखें इसमें से और दूसरों को ज़रूर सिखाएं। देखिए बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन मैं आपके सामने कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 16 हम करने वाले हैं, ठीक है। Write the following in ascending order. यहाँ पर रूट ट्वेंटी फाइव यहाँ पर दिया हुआ बच्चों रूट सिक्सटीन, रूट सिक्सटी फोर और साथ ही इधर ये नंबर दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 4 तक है यहाँ पर, मतलब मीन्स 4 पार्ट है। आइए मैं आपको नोटबुक में लिखे हुए दिखाता हूँ, ठीक है बच्चों, जैसा कि अब आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, अब हम इसको करना शुरू करते हैं और यहाँ पर इनके आंसर लिखते हुए जाते हैं। देखो बच्चों, रूट ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का परफेक्ट स्क्वायर रूट होता है 5, ठीक है, और 16 का होता है 4 और 64 का होता है बच्चों 8। तो इसमें असेंडिंग ऑर्डर में हमें लिखना है, तो पहले सबसे पहले बच्चों स्मॉल नंबर आएगा, ठीक है, 4। 4 किसके लिए आया? रूट सिक्सटीन के लिए आया, तो रूट सिक्सटीन पहले आएगा और इससे ग्रेटर नंबर इधर आता है, यानी 5, यानी रूट ट्वेंटी फाइव, ठीक है, इस तरीके से। और फिर आएगा रूट सिक्सटी फोर। तो बच्चों ये फर्स्ट पार्ट तो हो गया। अब हमें करना है सेकंड पार्ट, ठीक है, यहाँ पर। तो सेकंड पार्ट के लिए देखो यहाँ पर, यहाँ पर ये जो रूट के अंदर आप, पा-, ये लिखिए पावर बोल देंगे इसको 4, यहाँ पे 3 और यहाँ पे कुछ नहीं तो 2 है बच्चों। तो 4 3 2 का हम एलसीएम लेना है, 4, अ, 2 4 और 3 का, इस तरीके से आइए ले लेते हैं। 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 और ये 3 यू का यूँ, फिर 2 से, ठीक है बच्चों, 2 1 जा 2 और ये 3, तो फिर आएगा 3 से, इस तरीके से। तो 2 2 जा 4, 3 जा 12, तो 12 एलसीएम आ जाएगा बच्चों। तो हमें करना क्या है बच्चों, यहाँ पर सबकी ये जो लिखा ना शर्ट्स को हम 12 बना देंगे। अब यहाँ पर तो बच्चों क्या लिखा है, 2 है, एक तरीके से 2 है, तो 12 बनाने के लिए हमें कुछ 6 से मल्टीप्लाई करेंगे, साथ ही 3 को भी 6 से मल्टीप्लाई कर देना, यानी सिक्स की पावर, 3 की पावर 6 कर देनी है, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर लिखा है 3 रूट टू, ठीक है बच्चों, तो हमें क्या बनाना है, 12 बनाना है। तो क्या करेंगे बच्चों, 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे, साथ ही 2 को भी 4 से, यहाँ पर 4, 2 की भी पावर 4 लिख देंगे, ठीक है, इस तरीके से। और थर्ड वाला है बच्चों यहाँ पर 4 रूट फोर, ठीक है। अब इस 4 का हमें 12 बनाना तो इसको तो 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, साथ ही इस 4 की पावर भी हम 3 लिख देते हैं, ठीक है। आइए करना शुरू करते हैं। देखो यहाँ पर तो आगे 12 और 3 की पावर 6 है बच्चों। देखो 3 3 जा 9, 3 जा 27, 27 3 जा क्या होता है बच्चों 81, 81 3 जा 729। और यहाँ पर इसको एक बार फिर हम 3 से मल्टीप्लाई करते हैं, 3 9 जा 27, ठीक है, कैरी 2, 3 2 जा 6 और 2 8, 3 7 जा 21, ठीक है। तो ये आ गया 2187, ये हो गया। अब हम करना है सेकंड वाला, यहाँ पर भी देखो ये पावर आ गई 12, इधर ये रूट के बाहर, और टू को, 2 को 4 टाइम्स मल्टीप्लाई करते तो 16 आता है, और ये <coughs> फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी फोर, ठीक है बच्चों। तो अब इसमें देखो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, जी हाँ ये है, ठीक है, बीच वाला नंबर है, यानी टू की पावर फोर। यहाँ पर बच्चों ये वाला, ठीक है, तो हम सबसे पहले लिखेंगे थ्री रूट टू, ठीक है, यहाँ पे क्यूब रूट भी आप इसको बोल सकते हैं। इसके बाद बच्चों नंबर है ये लास्ट वाला, तो फिर आएगा इधर ये ग्रेटर फोर रूट फोर और लास्ट में आएगा बच्चों, ठीक है, रूट थ्री। तो ये असेंडिंग ऑर्डर हो गया यहाँ पर। तो अब हम करने वाले हैं बच्चों थर्ड पार्ट, ठीक है। थर्ड पार्ट में भी मैं आपको करके दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए लिखा है, देखो यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर फोर है और यहाँ पर क्या टू है। तो थ्री फोर टू का एलसीएम जब लेंगे तो ट्वेल्व आएगा इसका भी। तो यहाँ पर थ्री और यहाँ पर लिखा है फाइव, तो थ्री का ट्वेल्व बनाने के लिए फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो साथ ही फाइव की पावर फोर बना देंगे। और इसमें फोर, यहाँ पर बच्चों लिखा है सिक्स, तो इसको भी ट्वेल्व बनाना है तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, साथ ही सिक्स की पावर भी हम थ्री बना देते हैं, मतलब सिक्स को थ्री, सिक्स की पावर थ्री लिख देते हैं, ठीक है। और साथ ही यहाँ पर है बच्चों टू, ठीक है, और हमें बनाना है क्या ट्वेल्व, तो इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, साथ ही सेवन को भी हम सिक्स, सेवन की पावर भी सिक्स बना देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। आइए देखो यहाँ पर ट्वेल्व बन गया और फाइव को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा बच्चों, यहाँ पर five into five into five into five इस तरीके से, ठीक है, तो आता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। साथ ही यहाँ पर आगे ये ट्वेल्व और रूट सिक्स को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करते हैं तो टू हंड्रेड सिक्सटीन आता है बच्चों, ये मैं लिख देता हूँ। और साथ ही यहाँ पर सेवन की पावर सिक्स है, जी हाँ, ये तो आएगा ग्रेटर नंबर, आपको जैसा कि आप देख ही पा रहे हैं तो यहाँ पर ही ग्रेटर नंबर बनेगा, तो इसको आप मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, कॉमन सेंस है। अगर आपको क्विज में पार्टिसिपेट करें तो जल्दी से आपको करना है। तो यहाँ पर सबसे स्मॉल नंबर जो आ रहा है वो बीच वाला नंबर आ रहा है, यानी कि ये वाला नंबर, ठीक है। तो इसको हम लिख देते हैं फोर, यहाँ पर रूट सिक्स, और फिर इससे ग्रेटर नंबर होगा थ्री या क्यूब रूट आप इसको बोल सकते हैं फाइव, और लास्ट में फिर ये नंबर होगा रूट सेवन, ठीक है बच्चों, इस तरीके से। अब हम करेंगे फोर्थ पार्ट, ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं इसको आपके लिए इजी तरीके से कर लेता हूँ, तो मैं इसको लिख सकता हूँ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर रूट फाइव के अंदर ये फाइव लिख देता हूँ, यहाँ पर ये टू, और ये नंबर है बच्चों यहाँ पर इसका, इसका सॉल्यूशन मैं नीचे लिख, लिख लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आएगा ये फाइव और इधर है बच्चों फाइव और ये रूट फोर, इस तरीके से। अब हमें करना क्या है, ठीक है, फाइव और थ्री का एलसीएम लेंगा, लेना है, यहाँ फाइव है, यहाँ थ्री है, यहाँ भी फाइव है, तो क्या आएगा बच्चों फिफ्टीन आएगा। और हमें क्या करना है बच्चों, यहाँ पर देखो यहाँ पर फाइव है ना, तो मैं इसको ले लेता हूँ फाइव और रूट टू, तो हमें फिफ्टीन बनाना है तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना है, साथ ही टू की पावर थ्री लगा देनी है, ठीक है। फिर यहाँ पे थ्री, ये फिफ्टीन बनाएंगे तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, साथ ही फाइव की पावर फाइव बना देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर फाइव, ठीक है, क्या करना है, फिफ्टीन बनाना तो थ्री से मल्टीप्लाई और साथ ही फोर को भी थ्री से मल्टीप्लाई, यानी फोर की पावर थ्री, ठीक है। इस तरीके से बार बार मुंह से निकल जाता मल्टीप्लाई। तो देखो बच्चों यहाँ पर मैं एक बार फिर लिख लेता हूँ, यहाँ पर आ गया फिफ्टीन और टू को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया आता है एट, और यहाँ पर आ गया बच्चों फिफ्टीन, और जाहिर सी बात है यहाँ पर अब मल्टीप्लाई करते तो सिक्स ट्वेंटी फाइव को फाइव से करते हैं तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, कैरी टू, फाइव टू जा टेन और टू ट्वेल्व, ठीक है बच्चों। यहाँ पर फाइव सिक्स जा थर्टी और वन थर्टी वन, तो यहाँ पे आ गया थ्री वन टू फाइव, और साथ ही यहाँ पर आ गया फिफ्टीन, और यहाँ पे फोर को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी फोर। अब स्मॉलेस्ट नंबर क्या आ रहा है बच्चों, फर्स्ट ही स्मॉलेस्ट नंबर है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बच्चों। तो इसको असेंडिंग ऑर्डर में लिखते हैं, यहाँ पर टू पहले इस फॉर्म में लिख लेते हैं, फिर इससे ग्रेटर नंबर आता है लास्ट, तो हम इसको लिख लेंगे इस फॉर्म में, और फिर सबसे ग्रेटेस्ट है ये थ्री और रूट फाइव इस टाइप, ठीक है। तो ये फर्स्ट नंबर आया है हमारा बच्चों टू वन बाई टू की पावर वन बाई फाइव, और इससे ग्रेटर नंबर जो आया है बच्चों ये है जो लास्ट में लिखा हुआ है, ठीक है बच्चों। तो फोर वन की पावर वन बाई फाइव और लास्ट में जो आया बीच वाला नंबर यानी ये, ये वाला नंबर, ठीक है। तो हम इसको लिख सकते हैं फाइव वन बाई थ्री इस तरीके से। तो बच्चों ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया है। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखें। इसमें से सीखकर आप दूसरे बच्चों को ज़रूर सिखाएं। मिलते अगले पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद।